हलो दोश्तों स्वागत थे आप सभी का आराग्वी में किनाइट परमें दोश्तों जितने भी स्टूडेंट गुरुबडी का इक्जाम दे चुके हैं और वो लोग अपना-पना आंसर की भी चेक कर चुके हैं और सभी लोगों के मन में एक ही डाउट बना हुआ है कि सर कटाप किया जाएगी, क्या नहीं जाएगी, क्या मेरा होगा या नहीं होगा क्या मैं पेट की तयारी करूं कि नहीं करूं सब के मन में एक ही डाउट बना हुआ है और सभी लोग इसी बात को लेकर परिशान है तो दोश्तों मैं इनी सब के बारे में आपको इस वीडियो में अच्छे से बताने वाला हूँ तो दोश्तों वीडियो को जहां से देखना अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और सेर जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राईब करके बेल आइकन को भी दबा दीजीगा तो चलिए दोश्तों हम सुरू करते हैं अगर सबसे पहले देखा जाए नम्मर आप वैकंसी के तो यहां पे अगर 2019 में देखा जाए 2019 में यहां पे वैकंसी कितना आए तो यहाँ पे जो बैकंसी है एक लाख बैकंसी है यहाँ पे एक लाख बैकंसी है एक लाख यहाँ पे बैकंसी है इसके बाद फार्म की संख्या देखा जा कितने लोगों ने फार्म भरा तो यहाँ पे जो फार्म भरा गया एक करोन एक करोन पंदर लाख यहाँ पे फार्म भ यानि कितने लोगों ने एकजाम दिया तो यहां पे देखा जा कि किसी किसी जोन में 30% लोग एकजाम दियें, कहीं कहीं पे आपका 40% एकजाम दियें, कहीं पे 50% एकजाम दियें, अब इससे अधिक जो है बच्चे एकजाम नहीं दियें, यानि मैक्सिमम मान के चलिए कि 50% ल 2018 में अगर 2018 की अगर बात की आजा 2018 की तो वहाँ पे जो ए 62,000 बैकंसी थी तो यहाँ पे फार्म भनने वालों की संख्या अधिक थी यहाँ पे एक करोण 95 लाख लोगों ने फार्म भरा था और यहाँ पे जो एक करोण 95 लाख फार्म भरा गया है। यहाँ पे 70 पर्शंट लोगों की उपस्तिती थी और यहाँ पे जो उपस्तिती है 50 पर्शंट यानि 30 से 50 पर्शंट की उपस्तिती है। और यहां पे जो 2018 में जो रूल अपनाया गया था, यहां पे नर्मलाईजेसन का रूल अपनाया गया था, तो नर्मलाईजेसन में क्या हुआ था, कि लोगों का यहां पे दस से 20 नंबर बढ़ाया गया था, और इसमें 2019 वाले बेकंसी में क्या है परिशनटाइल रूल ₹ Repair इहां पर ज़्यादा नहीं बढ़ेगा यहां पर 4-5 नमबर का हेर फिर देखने को आपको मिलेगा अब यहां पर देखेंगे कि एक लाक वैकंस सी है तो यहां पर 3 लाक लोगों को बुलाय साएगा यानि तीन गूशना लोगों को पेट के लिए बुलाया जाएगा अब यहाँ पे होगा क्या कि सभी लोगों को एक साथ मतलब एक बार तीन लाक लोगों को बुलाया जाएगा और यहाँ पे वेटिंग लिस्ट नहीं आएगी 2018 में क्या था कि यहाँ पे वेटिंग लिस्ट जो है तेन से चार बार जो है आया था और यहाँ पे जो है बेटिंग लिस्ट नहीं आएगा अब यहाँ पे क्या होगा कि जो लोग यहाँ पे सेलेक्टेड होंगे और सेलेक्टेड होने के बाद अगर 10 से 20,000 लोग नोकरी छोड़ कर अगर चले जाते हैं तो वहाँ पे जो 10,000 जो सीटे बचेगा वहाँ पे दूसरी अगले बैकेंसी में उसको बढ़ा दिया जाएगा यहाँ पे जो यह वेटिंग का प्रावधान नहीं है यानि वेटिंग लिस्ट नहीं निकलेगा तो अब बात करें यहाँ पे में मुद्दे पर कटप की तो यहाँ पे जैसे जनरल है जनरल वाले की कटप क्या रहेगे और EWS, OBC, HC और YSD इन सबका जो है मैं कटप इसमें ब बात करना है तो फिजिकल में जो है आपको अगर मेल केंडिडेट है तो मेल केंडिडेट के लिए 35 किलो का वजन दो मिनट में 100 मिटर लेकर चलना है इसके बाद चार मिनट 15 सेकंड में एक किलो मीटर का दोड़ पूरा करना होगा और वही फेमिल केंडिडेट की बात करें तो यहाँ पे 20 किलो का वजन उठाना है और दो मिनट में 100 मीटर ले करके चलना है और इसके बाद दोड़ की बात करें तो पाँच मिनट चालीज सेकेंड में जो फिमिल केंडियेट है उन लोग को एक हजार मीटर की दव करना होगा इसके बाद पी डवलो डी की बात करें तो उन लोग का कोई दवर नहीं होगा उन लोग का सीधे मेडिकल होगा ठीक है अब यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे क कितना जाने के उमीद है तो जैसे सबसे पहले मैंने जो है कामुनिटी पोष्ट में पोल भी कराए था तो मैंने वहाँ पे देखा क्या कि जादे से जादे लोगों का जो नमबर है आंसर की देखनी के बाद 40 से 50 नमबर के बीच बहुत अधिक लोगों का आ रहा है तो कटा अफसाइद इसी के बीच में ही बनना चाहिए और बनेगा भी इसके बाद पर्शंटाइल रूल अपनाया जाएगा तो वहाँ पे चार से पांच नमबर बढ़ेगा यहाँ पे मैं रो मार्क बताऊंगा तो इसमें देखिए अगर आप जनरल से हैं तो जनरल वालों का आप आपका अगर 55 नमर है अगर 55 प्लस है तो आप जोए क्वालिफाई हो यह इसे एक दो नमर कम भी आप ले सकते हैं इसके बाद अगर आप EWS है तो आपको जोए 52 प्लस होना चाहिए इसके बाद OBC है तो OBC के लिए 50 प्लस होना चाहिए इसके बाद 80 है तो 80 के लिए आपका 45 प्रसोना चाहिए और यश्टी है तो आपका 35 होना चाहिए तो दोस्तों अगर आपका अगर इतना इतना नमबर आंसर की देखने के बाद अगर आ रहा है तो आप लोग पेट की तयारी में लग जाएए और पेट की तयारी करते रहेए धन्यवाद